मैं ज़र रखते हुए तो हम ने ये प्रेस कॉंफरेंश में आपको दुलाया हुए स्पेशली जो हमारे मामिय प्रदेश अध्यक्ष प्री ताफिर गाउजी को लेके तो एक विशे मीडिया में प्रिंट मीडिया में खास करके आजिए सुब़ जो छपाया है और काफी दिनों से जो सोशल मीडिया में चल रहा है उसके संदर में उसके कॉंटेक्स में हमने ये प्रेस कॉंफरेंस बुलाया है मैं एक महामंत्री प्रदेश के महामंत्री होने के नाते पूरे जिम्मेदारी के साथ आप सब को यह बताना चाहता हूं कि जो हो रहा है इसमें काफी राजनीती गहराई तर इन्वॉल्व है और अरवनाचन एक छोटा प्रदेशन और आप लोग पी इसको अच्छी तरह जानते हैं कि जैसे जैसे असेंब्ली इलेक्शन और पार्लेमेंटरी इलेक्शन नजदीक आएगा इस तरह का जो करेक्टर ऐसा इसनेशन बोलिये या एलिगेशन बोलिये इतना तरह के बाते निकलते रखें एक इस्टाब्लिश्ट ट्रेंड है और हम सप्राइज नहीं है जो आज इस तरह से जो हमारे मांगी अप्रदेश अद्रश के विरुत लोगों ने जो मोचा बोल रखका है कि झाल नहीं बोलेफ़ और चूल नहीं है अप्राइब के दिचेश्ट विरुट ट्रेंट चोईड बीजा कि लिए कुए बोलिय। they are in if you see that there was a letter which was in circulation and I can give you the date that later was dated 11th of May 2018 11 5 2018 there was a letter which was addressed to the president see tapping out if you read that letter it's very clear that the entire exercise that is being going on since April May June July this is part of a divisive idea if is it with a malicious intention to divide a strong bonding between the current chief mr. shri vema khanroji and the state president shri tapir gao ji jis chara ka ek taal mail mein sarkar aur party chal raha hai shayad mein yeh maan ke chalun ga ki is taal mail ko torne ki kooshit ni jari hai and let me tell you that this would be a few time exercise being done by the political opponent as well as the political detractors whichever whoever they may be and whichever party